दोस्तों, कभी भी आपको इमरजेंसी में पैसों की ज़रूरत पड़ जाए, आपके समझ में नहीं आ रहा है कि पैसों का इंतजाम कहाँ से करना है, जहाँ से भी इंतजाम होना था वहाँ से आपको सब जगह से मना हो गई है कि भाई पैसा नहीं मिल पाएगा। ऐसे में आप कंफ्यूज हैं, परेशान हैं और चिंतित हैं कि भाई पैसा तो आपको चाहिए पर पैसा लें कहाँ से, ये आपके समझ में नहीं आ रहा है। तो आज मैं आपको एक ऐसे मोबाइल ऐप के बारे में बताने वाला हूँ जहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड और पैन कार्ड लगाना है और इमरजेंसी पड़ने पर आप सत्रह अट्ठारह हज़ार रुपये का आसानी से यहाँ पर लोन ले सकते हैं। अब ये ऐप कौन सा होने वाला है दोस्तों, इस ऐप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स बॉक्स में मिल जाएगा। लिंक पर क्लिक करके जाएंगे, सीधे प्ले स्टोर पर पहुंचेंगे। प्ले स्टोर से इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना है और आगे जो मैं आपको बताऊंगा दोस्तों वो आपको करना है। सबसे पहले आपसे आपका मोबाइल नंबर पूछा जाएगा, वो आपको दे देना है। आधार कार्ड, पैन कार्ड की डिटेल पूछी जाएगी, वो भी आपको देनी है। जब आप इस ऐप को ओपन करते हैं तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको दोस्तों, यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक होम का आइकन देखने को मिलेगा, एक लोन का देखने को मिलेगा। ये जो लोन वाला ऑप्शन है दोस्तों, इस पर आप क्लिक करेंगे और जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलता है। अभी आप देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर हमें साढ़े सत्रह हज़ार रुपये का लोन मिल रहा है सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेस पर। यहाँ पर आपको कोई इनकम प्रूफ नहीं देना है, बैंक स्टेटमेंट नहीं देना है, किसी चीज़ की कोई ज़रूरत यहाँ पर नहीं पड़ने वाली है। पर ऐसा नहीं है कि साढ़े सत्रह हज़ार रुपये का ही लोन लेना है। अगर मान लो आपको पाँच सौ रुपये का लोन लेना है तो पाँच सौ ले सकते हो, उसके बाद एक हज़ार रुपये का ले सकते हो, पंद्रह सौ है, इसके साथ साथ पच्चीस सौ रुपये का लोन है, चार हज़ार रुपये ले सकते हो, छः हज़ार ले सकते हो, आठ हज़ार का भी लोन है। नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको दस हज़ार देखने को मिलेंगे, साढ़े बारह हज़ार रुपये देखने को मिलेंगे, पंद्रह हज़ार देखने को मिलेंगे, साढ़े सत्रह हज़ार रुपये देखने को मिलेंगे। यानी कि ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कितने का लोन लेना है। पर मैं फिर भी आपको साढ़े सत्रह हज़ार रुपये का लोन जो है कैसे लेते हैं उसकी डिटेल बताने वाला हूँ। यहाँ पर देख लो, मान लो आपको साढ़े सत्रह हज़ार रुपये की ज़रूरत है या कम की ज़रूरत है, आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर देखो, मैं कंटिन्यू पर क्लिक करूँगा। जैसे कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कुछ इस प्रकार से ऑप्शन आते हैं और यहाँ पर आपको एक डाउन एरो देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि भाई आप जो ये पैसा लेना चाहते हैं आप तीन महीने के लिए या छः महीने के लिए ले सकते हैं, ठीक है। तो आपको जितने दिनों के लिए भी पैसा चाहिए उस पर आपको सिंपल सा दोस्तों यहाँ पर टिक कर देना है। टिक करने के बाद दोस्तों आप देखेंगे आपके सामने कुछ डिटेल आ चुकी है। डिटेल में यहाँ पर सबसे पहले आपको बताया गया है कि भाई आप जो लोन ले रहे हैं बारह सौ अड़तीस रुपये की प्रोसेसिंग फीस जाएगी, साढ़े सत्रह हज़ार रुपये के लोन में आपके बैंक में जाएगा सोलह हज़ार दो सौ बासठ रुपये, इंटरेस्ट आपका सत्रह सौ इक्यावन पड़ेगा, टोटल मिलाकर उन्नीस हज़ार दो सौ इक्यावन रुपये आपको देने पड़ेंगे अगर आप लेते हैं साढ़े सत्रह हज़ार रुपये का लोन, ठीक है। नीचे यहाँ पर आएंगे, व्यू लोन डिटेल पर क्लिक करके आप पूरी डिटेल देख सकते हो, पूरी की पूरी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर बताया गया है कि भी आपकी तीन किस्तों में तीन महीने के लिए लोन ले रहे हैं तो छः हज़ार चार सौ सत्तर रुपये की किस्त पड़ेगी। अब अगर आप कम का लोन लेंगे तो कम की इंस्टॉलमेंट होगी, ज़्यादा का लोन लेंगे ज़्यादा की पड़ेगी, तो आप अपने हिसाब से देख लें। उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कंटिन्यू, आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे ही कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे आपसे यहाँ पर आपको जो है दोस्तों आपका बैंक नंबर देखने को मिलेगा। और अगर आपका बैंक नंबर यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिल रहा है तो कोई टेंशन नहीं है, यहाँ पर आपको ये डाउन एरो देखने को मिल रहा है, इस पर सिंपल सा क्लिक करना है। उसके बाद ऐड न्यू पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप आएंगे, यहाँ पर आने के बाद दोस्तों आपका जो भी बैंक है उस बैंक को आप सेलेक्ट कर लेंगे। अब मान लो आपको पैसों की भी ज़रूरत है और बैंक खाता भी आपके पास नहीं है, तो यहाँ पर तो डबल दिक्कत हो गई। तो ऐसे में दोस्तों मैं आपको बता दूं, आप आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेस पर AU small finance bank में जीरो बैलेंस, ठीक है, Saving Account ओपन कर सकते हैं, जो कि जीरो बैलेंस से ही खुलता है। यानी कि अकाउंट ओपन करने का भी जीरो चार्ज है और अकाउंट मेंटेन करने का भी जीरो चार्ज है। तो अगर आपको zero balance saving account open कराना है AU small finance bank में दोस्तों, इस ऐप का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप जो है अकाउंट भी ओपन करा सकते हैं। अब उसके बाद दोस्तों आपने अपना बैंक यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया। बैंक सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको बैंक का अकाउंट नंबर देना है और उसके बाद दोस्तों आपको जो है सबमिट पर क्लिक कर देना है। जब आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपको दोस्तों कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, यानी कि आपका जो बैंक का डिटेल है वो यहाँ पर देखने को मिलेगी, ठीक है। उसके बाद कुछ नहीं करना दोस्तों, यहाँ पर देखेंगे अप्लाई पर क्लिक करना है और जैसे आप अप्लाई पर क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस प्रकार से आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर बताया गया है कि भाई लोन लेने से पहले लोन का जो एग्रीमेंट है उसको एक बार आप पढ़ लें। एग्रीमेंट पढ़ने के लिए यहाँ पर आपको फिर से वही चीज़ें बताई गई हैं जो अभी आपको दिखाई थी कि देखो भाई आप साढ़े सत्रह हज़ार रुपये का लोन ले रहे हैं, आपका जो ब्याज है वो सत्रह सौ इक्यावन पड़ेगा, प्रोसेसिंग फीस आपका ये हो गया, जीएसटी एक सौ नवासी रुपये पड़ रही है, नेट डिसबर्जल सोलह हज़ार दो सौ बासठ है और टोटल मिलाकर उन्नीस हज़ार दो सौ इक्यावन आपको रिपेमेंट करना है। और नीचे आएंगे, बताया गया है कि भाई आपका जो ब्याज है वो इतना पड़ा और यहाँ पर नंबर ऑफ इंस्टॉलमेंट तीन है, पूरी की पूरी डिटेल है। रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको तीन परसेंट का दोस्तों यहाँ पर ब्याज पड़ रहा है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिलता है। अब मान लो अगर आपको ये लोन चाहिए तो सिंपल सा दोस्तों यहाँ पर एग्रीमेंट को पढ़ने के बाद यहाँ पर जो है आप एक टिक लगाएंगे और टिक लगाने के बाद एक्सेप्ट दिस कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। जैसे ही मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा दोस्तों ये पैसा सीधा मेरे बैंक अकाउंट में दो मिनट के अंदर पहुंच जाएगा, दो मिनट के अंदर। पर दोस्तों क्योंकि मुझे पैसों की ज़रूरत नहीं है, मैंने यहाँ पर आपको ये दिखाया है कि भाई आप इस तरीके से इस मोबाइल एप्लीकेशन से दो मिनट के अंदर साढ़े सत्रह हज़ार रुपये का लोन दो मिनट के अंदर अपने बैंक अकाउंट में जो है क्रेडिट करा सकते हैं, जमा करा सकते हैं अगर आपको इमरजेंसी में पैसों की ज़रूरत है। तो यहाँ पर आप कम से कम 500, मैक्सिमम दोस्तों साढ़े सत्रह हज़ार रुपये तक का लोन, और इसके अलावा भी अगर आप यहाँ पर लोन लेते हैं और उसके बाद रिपेमेंट करते हैं तो मैक्सिमम आपको जो है पचास हज़ार रुपये तक का लोन इंस्टेंटली मिल जाता है। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।